तो भाई जैसा कि आप सबको पता है कि एस का फ़र्स्ट सेमेस्टर का मार्च वाले एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आ चुका है बीए प्रोग्राम को छोड़ के सभी कोर्सेज़ का। भाई बीए प्रोग्राम का भी बहुत जल्दी आ जाएगा, जब भी आ जाएगा इन्फॉर्म कर दूँगा, टेंशन मत लो, घबराओ मत, बहुत जल्दी आप लोगों को भी रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है ना। अब ऐसे में भाई आप लोगों के बहुत सारे डाउट आ रहे हैं, वो सब स्टेप बाय स्टेप जो है क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहली बात भाई, बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो रिजल्ट चेकआउट कर रहे हैं और उनका नो रिकॉर्ड फाउंड जो है वो लिख के आ रहा है, यानी कि उनका रिजल्ट नहीं निकल रहा, ठीक है। तो भाई सबसे पहली चीज़ भाई, अगर आप बीए प्रोग्राम के हो तो देखो भाई आपका नो रिकॉर्ड फाउंड ही लिखा आएगा, आपका रिजल्ट नहीं निकलेगा बिकॉज आपका रिजल्ट नहीं आया, ठीक है। और अगर आप किसी और कोर्स से हो और फिर भी आपका रिजल्ट जो है वो नो रिकॉर्ड फाउंड लिखा आ रहा है, तो आप लोगों को क्या करना, सबसे पहले तो भाई डिटेल्स वगैरह जो आप डाल रहे हो उसे ढंग से चेकआउट करो, ठीक है ना। वो आप ठीक से डालोगे तो आपका रिजल्ट जो है शो हो जाएगा। अगर उसके बावजूद भी आपका रिजल्ट नहीं निकल रहा तो प्लीज़ इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा मेरी इंस्टाग्राम आईडी का, वहाँ पे आप मेरे को अपनी डिटेल सेंड करना, मैं पर्सनली आपका रिजल्ट जो है वो खुद चेकआउट करके निकाल के दूंगा। अगर कुछ प्रॉब्लम होगी तो वो भी आपका सोल्यूशन आप लोगों को वहीं पर समझा दूंगा, ठीक है ना। बस पेशेंस बना के रखना भाई, क्योंकि मैसेजेस बहुत सारे आते हैं, मैं इतना लिख के दे सकता हूँ, आपकी रिप्लाई जो है वो ज़रूर करूँगा आप लोगों का, बेशक टाइम लग सकता है पर रिप्लाई ज़रूर करूँगा, ठीक है। चलो भाई बात करते हैं आपके नेक्स्ट डाउट की। नेक्स्ट डाउट भाई बच्चे ये पूछ रहे हैं जिनका रिजल्ट निकल चुका है, वो बच्चे ये पूछ रहे हैं भाई हम पता कैसे करें कि पास हैं या फेल हैं, इसमें तो समझ में नहीं आ रहा कुछ भी। तो देखो भाई साफ सीधा सा समझा दूं आप लोगों को, रिजल्ट जो है आप लोगों को चार सब्जेक्ट देखने के लिए मिल रहे होंगे, ठीक है ना। यहाँ पे भाई आपका जो लास्ट थर्ड कॉलम है ना, थर्ड नंबर का जो लास्ट कॉलम है, ठीक है ना, और आपका जो ये सेकंड लास्ट कॉलम है, आपको इन दोनों को चेकआउट करना है और देखना है, इसी से पता लगेगा आप फेल हो या पास हो, ठीक है। तो भाई ये जो थर्ड वाली जो रो है आपकी, इसमें भाई आप लोगों को चेकआउट करना है कि कहीं पे एफ या ए बी तो नहीं लिखा। अगर एफ या ए बी लिखा है तो भाई दिक्कत वाली बात है, ठीक है ना। एफ का मतलब होता है फेल, ए बी का मतलब होता है एबसेंट। एबसेंट यानी कि आप लोगों ने वो एग्ज़ाम नहीं दिया, आपका एग्ज़ाम छूट गया। अगर इन दोनों में से कोई भी नहीं लिखा तो आप पास हो ईजिली, टेंशन लेने की कोई बात नहीं। और अगर आपका लिखा है तो मैंने मतलब बता ही दिया, एफ का मतलब है फेल और ए बी का मतलब है आपने वो एग्ज़ाम नहीं दिया। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, तो प्लीज़ भाई मेरे से इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर लीजिएगा या नीचे कमेंट बॉक्स में डिमांड कर दीजिएगा, मैं इसका सॉल्यूशन आप लोगों के लिए नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, ठीक है ना। अब भाई बात करते हैं यहाँ पे आप लोगों की कि आप सी जी पी अपनी कैसे निकालोगे या अपने मार्क्स वगैरह कैसे देखोगे या अपनी परसेंटेज वगैरह देखोगे, ठीक है ना, वो कैसे देखनी है। तो देखो भाई साफ सीधा सा आप लोगों को बता दूं कि फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर की मिला के सी जी पी ए निकलती है, एक सेमेस्टर की गिनती की सी जी पी ए नहीं निकलती, यानी कि जब आपका एक साल कंप्लीट हो जाता है तो उसकी आपकी सी जी पी ए निकलेगी, सी जी पी ए से आप फिर अपनी परसेंटेज निकाल सकते हो। अभी सिर्फ आपका फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट आया तो अभी आपकी सी जी पी ए नहीं निकलेगी, ठीक है। इस वजह से सी जी पी ए वाला कॉलम भी यहाँ पे खाली दे रखा है रिजल्ट में। तो सेकंड सेमेस्टर का जब रिजल्ट आ जाएगा तभी आपका दोनों के मिलके सी जी पी ए दे रखी होगी। सी जी पी ए को आप 9.5 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके भाई परसेंटेज भी निकल के आ जाएगी। तो प्लीज़ पेशेंस बना के रखिए, जब भी सेकंड सेमेस्टर का रिजल्ट आएगा आप लोगों को अपडेट ज़रूर करेंगे और तभी आप लोगों को बता देंगे कि सी जी पी ए।
से आप लोगों को परसेंटेज कैसे निकालनी है। अभी के लिए बस बस इतना जान लो कि आप फेल हो या पास हो, ये वाला आप कॉलम चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है ना। अगर आपका फेल भी लिखा होगा तो यहाँ पे ग्रेड पॉइंट में जीरो भी दे रखा होगा यहाँ पे। क्लियर हो गई बात। तो I hope कि आपको वीडियो जो है ये यूज़फुल लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।